इस क्वेश्चन को देखो, क्वेश्चन नंबर 35 आपसे कह रहा है by increasing the number of the turns in the coil the strength of the magnetic field, magnetic field की स्ट्रेंथ पर क्या फर्क पड़ेगा। आप देखें मैग्नेटिक फील्ड जो होता है वो नंबर ऑफ टर्न के सीधे सीधे प्रोपोर्शनल होता है। अगर आप नंबर ऑफ टर्न बढ़ाते चले जाएंगे, बढ़ाते चले जाएंगे, बढ़ाते चले जाएंगे, बढ़ाते चले जाएंगे तो मैग्नेटिक फील्ड बढ़ता चला जाएगा, बढ़ता चला जाएगा, बढ़ता चला जाएगा और बढ़ता चला जाएगा। तो इसका मतलब कहीं ना कहीं मैग्नेटिक फील्ड जो है वो नंबर ऑफ टर्न्स के सीधे सीधे प्रोपोर्शनल है। तो इस हिसाब से option B is the correct, doubt नहीं रहना चाहिए। अगर आपको इस तरह के बाकी क्वेश्चन भी सॉल्व करने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। प्लेलिस्ट आ रही है, प्लेलिस्ट के अंदर इस तरह के सारे क्वेश्चंस हैं, magnetic effect of electric current के सारे क्वेश्चन है, कॉन्सेप्टम सॉल्व करा रहे हैं AMU और जामिया के लिए। कॉन्सेप्टम के अंदर जितने भी कॉन्सेप्ट हैं, साथ में जितने भी क्वेश्चन हैं प्रैक्टिस के लिए सब सॉल्व करवाए जा रहे हैं। और आपको पता है ना, जो बच्चे होशियार होते हैं उन्हें पता है कि कॉन्सेप्टम में से सीधे सीधे क्वेश्चन रखा हुआ मिल जाता है आपके एंट्रेंस में। तो इसको हल्के मत लो, अच्छे से प्रैक्टिस कर लो। Thank you.